नमस्कार, न्यूज़ क्लिक पे आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे जो इस वक्त जो कह सकते हैं विज्ञान पर आक्रमण जो है वो कैसे हो रहा है, और इसके बारे में हमारे साथ बातचीत करने के लिए है डॉक्टर सत्यजीत रथ, जो कि वैज्ञानिक हैं। सत्यजीत, इस वक्त जो हम देख रहे हैं, पहले तो सिर्फ ये बात कही जाती थी हमारे पास ये वायुसेना भी था और भी बहुत सारी चीज़ें थी। अब तो श्राप की भी बात आ गई है कि श्राप दे के लोगों को हम हत्या भी कर सकते हैं, ये भी बात हो रही है। तो आपको क्या लगता है कि ये एक नया दौर चला है इस वक्त हमारे समाज के अंदर, जिस राजनीति में भी देखने को मिल रही है, जिस पे विज्ञान को एकदम क्या कह सकते हैं तिलांजलि दे के आप जितने सारे पुराने विचार थे वो सब वापस लाए जा रहे हैं और शायद वैक्सीन छोड़ के आप पत्ते वत्ते खिलाए जाएंगे।
एक जमाना था जब ऐसी बातें करें तो लोग हंसा करते थे।
अब टिकट मिलती है चुनाव लड़ने के लिए,
अब टिकट मिलती है चुनाव लड़ने के लिए। तो मजे की बात यह है कि यहां तक भी नहीं है कि मुंह खोल के श्राप देना पड़ता है। भैया तीसरी आंख है, खोल देवे तो भस्म हो जावे, है ना? तो बातों का बतंगड़ कोई सीमा नहीं रही। ये सब इसलिए हो रहा है, मैं ये नहीं कहता कि हमारे समाज में ये ऐसी प्रवृत्तियां पहले से पहले कभी थी नहीं, झूठ होगा ऐसा कुछ कहना, पहले से है।
पहले नहीं था।
हम अनेकों प्रकार की अंधश्रद्धाओं को मानते हैं, हम अनेकों प्रकार की कथा कहानियों को सच बड़े जोर शोर से और गर्व से कहते आए हैं, जमाने से आए हैं। लेकिन दो चीजें हुई थी स्वतंत्र भारत में। एक तो हमने यह सोचा समझा जाना था कि हमारी जो विरासत है वो हमने परख के लेनी है, हमारी विरासत पे अपना अधिकार जताना है, हमने अपना हक जताना है, लेकिन परख के लेना है। उसमें से जो स्वतंत्रता संग्राम के धुरीण थे वो कहते थे कि सोच समझ के लो, अपनी विरासत का आदर करो, लेकिन जो उससे लेना है वो सबूत पे आधारित होना चाहिए। दूसरी बात ये थी कि उस जमाने में हम जब विज्ञान की बात करते थे, वैज्ञानिक सोच की बात करते थे, वैज्ञानिक समझदारी की बात करते थे, वो इसलिए करते थे कि हम समझते थे कि वैज्ञानिक समझदारी से सक्षमीकरण होता है।
एक तरीके से लोकतांत्रिक सक्षमीकरण होता है, क्योंकि वैज्ञानिक दृष्टिकोण से हम कार्य कारण भाव को समझते हैं और कार्य कारण भाव को समझना सक्षमीकरण का एक अंग समझा करते थे हम।
कार्यकरण भाग का जरा अब बताएँगे क्या है?
तो कार्य कारण भाव हमें वैज्ञानिक नजरिए से समझ में आता है कि अगर एक चीज हो, एक घटना हो, उस घटना की वजह से दूसरी घटना हो, वजह की समझ,
कॉजैलिटी जिसको कहते हैं, कैजुअलिटी जो अंग्रेजी में कहते हैं,
कॉजैलिटी जो जिसे कहते हैं, वजह की समझ, समझदारी, ये हमारे लिए बड़ी अहम चीज थी। आज बात ये है कि हम जब तथाकथित वैज्ञानिक बातें करते हैं, हमारे बड़े-बड़े नेता बातें करते हैं, छप्पन इंची नेता बातें करते हैं, तो सतह पे तो बात विज्ञान की है, लेकिन असली बात एक ऐसे सामाजिक ढांचे के प्रति गर्व की है जो सबको साझा नहीं समझता।
तो अलौकिक शक्ति के साथ साथ भेदभाव भी जो समाज के अंदर,
और चूँकि आप भेदभाव पे आधारित राजनीति और लोकनीति चलाना चाहते हैं, उसे अपनाए हैं, उसके आधार के लिए आपको कहीं से वैज्ञानिकता को अपनाना पड़ता है। इसलिए आप अनेकों किस्म की बतंगड़ कहानियाँ बताते हैं। अब मेरा तो ये समझना है कि वैज्ञानिकों ने हर एक ऐसी बात को गंभीरता से लेना छोड़ देना चाहिए।
उस पर हंसना ज्यादा माफिक होगा आपके मुताबिक।
बिल्कुल, हमने उस पे, हमने क्या, किसी भी सोचने वाले शख्स ने इन इन सब बातों पे हंसना चाहिए।
पर प्रॉब्लम जो ये है ना कि इसमें भी कुछ तथाकथित वैज्ञानिक शामिल है, जो कि वाइस चांसलर हैं, प्रोफेसर्स हैं। अब वो जब कहते हैं तो जो आप एडवर्टाइजमेंट में देखते हैं ना, जब दातून टूथपेस्ट की विज्ञापन होती है, हमेशा एक वाइट कोट पहन के किया जाता है। तो इसका मतलब नहीं कि एक्चुअली वाइट कोट का कोई अहमियत है और ये व्यक्ति ज़रूर डॉक्टर या डेंटिस्ट रहा हो। सवाल तो सिर्फ इतना है कि बेचने का एक तरीका है। तो तो वाइस चांसलर प्रोफेसर जब इस तरह की चीज़ें बेचते तो उसका क्या कहा जाए?
शक्यताएँ देख के दिशा बदलने वाले लोग होते हैं। कहीं अपने फ़ायदे का कोई मसला सामने आए तो चल दिए उसके पीछे। ये तो स्वाभाविक प्रवृत्तियाँ हैं। इसको लेकर विज्ञान के बारे में बहुत गंभीरता से चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, एक बात है, वो ये है कि मैं जैसे कह रहा था, हमारे समाज में ये नहीं था कि हम बिल्कुल वैज्ञानिक सोच वाले लोग थे या समाज थे, लेकिन ये था कि हमारी मंशा थी कि आज ना कल वहाँ तक पहुँच जाएँगे जहाँ वैज्ञानिक सोच से हमारे समाज के छोटे से छोटे हिस्से का सक्षमीकरण हो जाए। पिछले चंद सालों में वो जो साझा शक्यताएँ हैं, वो जो साझा आदर्श हैं, उन्हें हम छोड़ने लगे हैं। हमारे जो आज के राजनेता हैं, वो हमें उन्हें छोड़ने में प्रवृत्त कर रहे हैं।
अथॉरिटी को सामने रख के आप खुद जान सकते हैं, इस चीज़ को नज़रअंदाज किया जाता है। <clears throat> और इसीलिए आपके मुताबिक जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण को छोड़ के इस तरह से बातें करने के पीछे जो असली नियत है वो है कि अथॉरिटी को कायम करना, जो कि लोगों को शिरकत, समाज के शिरकत, जनवादी शिरकत से दूर रखे।
यहाँ तक मैं कहूँगा कि वैज्ञानिक समझ को, वैज्ञानिक दृष्टिकोण से आसपास के निसर्ग को समझो, उसमें से किस वजह से क्या होता है, इन श्रृंखलाओं को समझो। इस सारे मसले को नजरअंदाज करके हमें यह सिखाया जा रहा है कि इसके लिए हमारे पास, एक विशिष्ट गुट के पास सारे उत्तर पहले से मौजूद हैं, उन्हें सर आँखों पर कर लो। फिर विज्ञान का क्या काम रहा, उसके लिए भी इन शक्तियों के पास उत्तर है। वो क्या है? वो ये है कि विज्ञान का उपयोग, विज्ञान का प्रयोग हमने किस लिए करना है? इसलिए करना है कि विज्ञान के ज़रिए हम टेक्नोलॉजीज़ बना सकते हैं, तांत्रिकियाँ बना सकते हैं।
और वो बिकेंगी बाजार में, मुनाफे होंगे, नौकरियाँ बनेंगी और इसके ज़रिए विज्ञान का समाज से नाता बनेगा। सिर्फ़ इसके ज़रिए,
समझने के लिए नहीं,
समझने के लिए नहीं बनेगा, चीज़ें बनाने के लिए बनेगा।
सिर्फ़ क्योंकि उससे
और चूँकि चीज और चूँकि चीज़ें बनाने का सारा कारोबार आज मुनाफाखोरी की ओर जा रहा है, तो साफ़ है कि एक ओर एकाधिकारवादी शक्तियाँ हैं, दूसरी ओर मुनाफाखोर शक्तियाँ हैं, दोनों एक दूसरे से हाथ मिला के हमें विज्ञान का हमने जो आप जिसे जनवादी शिरकत कह रहे हैं, जनवादी शिरकत को आगे बढ़ाने वाला जो विचार हमने सोचा था विज्ञान के बारे में, उसे पलटा के एक नया विचार देना चाहा।
और उससे पैसा। तो आपका कहने का मतलब यह है कि जब हमारी आज़ादी के बाद अपने आज़ादी से इसको जोड़ा, तब ये विचार थी कि अगर समाज को समाज, सामाजिक प्रगति चाहिए तो हमें technology ज़रूर चाहिए, पर उसके साथ साथ हमें समझ भी चाहिए, विज्ञान भी चाहिए, जिससे हम प्रकृति को समझें, ताकि हम एक जो आप कह रहे थे कि डेमोक्रेटिक चिंता उस तरह से पैदा हो कि सब बराबर है, अगर हम सोच सकते हैं, जान सकते हैं तो।
बिल्कुल।
और दूसरी बात यह है कि हमारी इस मार्केट की तरफ़ भी देखें तो उस मार्केट में भी सिर्फ़ हम कहीं से पैसा दे के खरीद के technology न लाएँ, बट खुद technology पैदा करने की शक्ति पैदा करें, तो वो भी एक सामाजिकरण है और एक जनवादीकरण है technology का भी।
तो technology के जनवादीकरण के बारे में और एक रोचक बात बताता हूँ। एक ज़माना था जब हम technology की निर्मिति को एक पब्लिक गुड कहते थे, सामाजिक अच्छाई कहते थे, सामाजिक विरासत कहते थे। आज क्या है? तो मिसाल देता हूँ। आज के हालात ये हैं कि सिर्फ़ ये नहीं है कि राजनीतिज्ञ कहते हैं, राज राजनेता कहते हैं कि हमारे पास हवाई जहाज़ थे, हमारे पास ट्रांसप्लांट सर्जरी थी, हमारे पास फलां ढका ढिमका था। सिर्फ़ ये नहीं है कि गोमूत्र पे या पंचगव्य पे अनुसंधान के लिए पैसा जुटवा जुटवाया जा रहा है, सरकारी पैसा।
सिर्फ़ ये नहीं है कि एक विशिष्ट दृष्टिकोण से इतिहास का पुनर्लेखन करने के लिए पैसा दिया जा रहा है। ये भी है कि सार्वजनिक पब्लिक सेक्टर अनुसंधान संस्थानों से ये कहा जा रहा है कि आप technology निर्मित करते हैं या नहीं करते हैं, इसकी ओर पुराने नज़र से नहीं देखा जाएगा, नई नज़र से देखा जाएगा। पुरानी नज़र से देखें तो आप क्या आपने पब्लिक गुड बनाया? नई नज़र से देखें तो ये कहा जा रहा है कि संस्थानों का जो प्रतिवार्षिक खर्चा है, उसमें से तीस फ़ीसदी खर्चा संस्थानों ने तकनीकियाँ बेच के जुटवाना चाहिए। इसका मतलब ये हुआ कि सार्वजनिक संस्थानों के अनुसंधान का, रिसर्च का बाजारीकरण हो रहा है।
और कुछ चंद हाथों में बेचने की बात हो रही है, ये भी दोनों तरफ़ से। तो ये जो आप बात कह रहे हैं कि विज्ञान की बाज़ारीकरण, एक तरफ़ तो ये है, दूसरी तरफ़ ये भी बात हो रही है कि technology हम खरीद सकते हैं मार्केट से, उसको खरीद के पहले जो बात थी अगर हमने खरीदा तो उसके लिए पब्लिक सेक्टर हो या पार्टनर यहाँ पर हिंदुस्तानी होना चाहिए जिसको पूरा technology ट्रांसफ़र होनी चाहिए, वो भी नहीं है। अब rafale को देख लीजिए, rafale का जो ख़रीदारी हुआ technology को जो कह सकते हैं, और एक बहुत बड़ा बिल है इसके लिए, वो भी अंबानी को दिया जा रहा है, जिसका हवाई जहाज़ तो दूर की बात है, कोई भी डिफेंस इंडस्ट्री का कोई इंडस्ट्री जिसने सफलतापूर्वक नहीं चलाया, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स किया, technology मैन्युफैक्चरिंग प्रोजेक्ट्स नहीं की, एक कंपनी खरीदा जो डिफेंस के सेक्टर में कुछ बनाता था, पिपा पिपावा शिप यार्ड्स मेरे ख्याल से, वो भी उसको भी करीब करीब उसको बैंक्रप्सी में डाल दिया। तो यहाँ पर नज़रिया जो नज़र आता है, इसको छोड़ दीजिए rafale में क्या हुआ नहीं हुआ अलग बात है, पर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स के लिमिटेड को निकाल के जब आप अंबानी को इस तरह से लाते हैं जिसका कोई मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी नहीं रहा, ये भी इसका सबूत है कि आप technology डेवलपमेंट और सेल्फ reliance के प्रति आपका कोई समझ है ही नहीं, ये तो समझ इसके विरूप विपरीत है।
सार्वजनिक उद्योगों को देखें तो ये बात और भी सामने आती है। अलबत्ता मैं ये नहीं कहूँगा कि इस दिशा में जो हो रहा है वो सिर्फ़ इस सरकार के ज़रिए हो रहा है, पहले भी हो, पहले से शुरू हुआ है।
पहले से भी शुरू हुआ है,
लेकिन दवाइयों के बारे में सोचिएगा, एक हिंदुस्तान एंटीबायोटिक्स था, आज हिंदुस्तान एंटीबायोटिक्स जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, मरा हुआ
नज़र आ रहा है।
है, लेकिन मुर, मुर्दा सा है। और हम क्या कह रहे हैं? हम ये कह रहे हैं कि जो खरीदना है बाज़ार से खरीदना है, जो हमने रिसर्च करके बनाना है वो भी पहले बाज़ार में बेचना है, और बाज़ार तय करेगा कि किस कीमत पे वो बेचा जाएगा। अब इसमें एक्सेप्शंस हैं, मैं ये नहीं कहता कि कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा, एकाध पुरानी बात आगे आगे चलती आई है। जो हिंदुस्तान एंटीबायोटिक्स और आईडीपीएल के ज़रिए हमारा एक निजी दवाइयाँ बनाने वाला सेक्टर बना, उसके हाथों आज भी जनवादी काम बहुत हो रहे हैं। लेकिन ये भी है कि जो नीतियाँ चल रही हैं वो आम तौर से अधिकाधिक बाजारीकरण की ओर, अधिकाधिक मुनाफाखोरी की ओर चली जा रही हैं। और ये सिर्फ उद्योगों की बात नहीं है। अब आपने कहा कि rafale का मसला किस तरह से गया, उसी तरीके से जो यूनिवर्सिटीज, जो विश्वविद्यालय अभी मौजूद भी नहीं है, उनको सरकार ने पैसे बांटे।
जियो यूनिवर्सिटी की आप बात कर रहे हैं। मैं थोड़ा सा आपको, क्योंकि आपने इस बात को छेड़ा, एंटीबायोटिक्स, हिंदुस्तान एंटीबायोटिक्स, आईडीपीएल, तो मैं थोड़ा सा आपसे ये जानना चाहता था <clears throat> हमारे दर्शकों के लिए कि एंटीबायोटिक्स जब हिंदुस्तान में बेचा जा रहा था बड़े महँगे दाम पे, तब अमरीकी कांग्रेशनल कमेटी ने ये कहा कि हिंदुस्तान में एंटीबायोटिक्स का दाम अमेरिका से भी ज़्यादा है, तो आम जनता के लिए ये इस्तेमाल नहीं हो सकता है। अब तब जाके हिंदुस्तान की सरकार ने इस पे नज़र डाला और इसके बाद ही आप जो कह रहे थे पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग स्थापित हुआ, technology लाया गया, मिल नहीं रहा था उस वक्त, बड़े मुश्किल से technology लाया गया और इसके बाद दाम कम कर दिए गए थे। और जो आप निजी कंपनियों की बात कर रहे थे, जो एक तो उसमें बिक गया ranbaxy, दूसरा अभी भी मौजूद है Cipla, इस तरह के और भी कंपनियाँ मौजूद है, उनका भी शुरुआत जो है पब्लिक सेक्टर रिसर्च लेबोरेटरी जिसकी आप ज़िक्र कर रहे थे, उससे हुआ था।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो उसके बारे में थोड़ा सा आपसे जानना चाहेंगे कि ये इस इतिहास को कैसे हम देखें और इस इतिहास को थोड़ा सा हमको याददाश्त जो खो रही है उसके बारे में थोड़ा सा हमें बताएँ।
इतिहास तो ये है कि हम कहा करते थे कि दवाइयों के दाम कम हो तो कोई उन दामों में बेचने के लिए तैयार नहीं था। तो हमने कहा कि हम यहाँ बनाएँगे। तब बात निकली कि ना पेटेंट राइट्स हैं। पेटेंट राइट्स को लेकर अगर सोचें तो ये नहीं कर सकते। तो हमने एक जनवादी दृष्टिकोण से एक अलग सा पेटेंट का कानून बनाया, जिसके तहत एक दवा को आप पेटेंट नहीं कर सकते, दवा बनाने की प्रक्रिया को पेटेंट कर सकते हैं। और सच्चाई तो ये थी कि दवा बनाने की अलग अलग प्रक्रियाएँ हो सकती थी। तो हुआ ये कि हमारी सार्वजनिक पब्लिक सेक्टर रिसर्च इंस्टीट्यूशंस जो थी, संस्थान जो थे, उनमें इस तरह का विज्ञान करने की क्षमताएँ विकसित हुई। हमारी दवा, दवाएँ बनाने वाली कंपनियाँ जो सरकारी कंपनियाँ थी, जैसे कि हिंदुस्तान एंटीबायोटिक्स, जैसे कि आईडीपीएल, वो विकसित हुई और इन दोनों में लेन देन चली। यहाँ तक कि इन कंपनियों में, इन संस्थानों में सीखे हुए लोगों ने उसमें से निकल के नई निजी कंपनियाँ बनाई जो छोटी हमारी देश की डोमेस्टिक कंपनियाँ थी। इन कंपनियों को इस कानून के ज़रिए काफी मोहलत मिली कि नए तरीके बनाए दवाएँ बनाने के लिए और उनको लेकर सिर्फ देश में ना बेचें, बाहर भी बेचने लगे। हमारे लिए एक पूरा क्षेत्र विकसित हुआ दवाएँ बनाने का। उस क्षेत्र विकसन के जरिए आज भी हम अच्छे फल देख रहे हैं।
आई थिंक हिंदुस्तान की एक्सपोर्ट फार्मास्यूटिकल्स 9 बिलियन डॉलर है पिछले साल।
सिर्फ इतना नहीं, टीकों का सोचिए, हर बच्चे को टीके दिए जाते हैं। जितनी दुनिया भर में टीके बेचे जाते हैं, सबसे ज्यादा टीके हिंदुस्तान में बने हुए बेचे जाते हैं। दुनिया भर के टीके जो बच्चों को दिए जाते हैं वो यहाँ बनते हैं। ये क्षमता कैसे विकसित हुई? हमने, हमारी सरकार ने, हमारी लोकतांत्रिक सरकार ने इसमें हाथ बटाया, इसलिए हमने ये क्षमताएँ विकसित की। आज हम ये सोच रहे हैं कि इस सब की कोई जरूरत नहीं है, बाजार संभालेगा। आज भी हालात ये हैं कि एक और ये सब कहा जा रहा है, एक और ऐसे सब काम किए जा रहे हैं, लेकिन दूसरी ओर ये भी सच्चाई है कि आज भी सरकार के मुलाजिमों को मालूम है कि अगर जनवादी दवाइयां, टीके बनने हैं, बनाने हैं, लोगों तक पहुंचाने हैं,
सस्ते दाम पे ज़रूरी है,
तो सरकारी हस्तक्षेप के बगैर ये हो नहीं सकता।
हो नहीं सकता।
इसलिए सरकारी डिपार्टमेंट्स ने, सरकारी विभागों ने निधि बनाए हैं ऐसी कंपनियों की मदद करने के लिए जो इस जनवादी नजरिए से दवाएँ, टीकाएं, टीके बनाएँगी। बच्चों के हैजे पर जो मर्क ने, जीएसके ने टीके बनाए और काफी महँगे थे, काफी दाम में बिकते थे, इस देश में बना टीका हमारी सरकार ने पैसे दे, निधि दे के इस देश में बनाने वाली कंपनी ने बना के आज ये दिखाया है कि वो काम करता है और सस्ते में बिकेगा। सवाल ये है, ये सब जो हम फल देख रहे हैं, ये पुरानी नीतियों के फल हैं। आज कौन सी नीतियाँ ऐसी बन रही हैं जो इस दृष्टिकोण से लोकाभिमुख हैं, जनवादी हैं, जिनके फल आज से 25 साल बाद दिखने लगेंगे।
मिलेगा आपको फल, दाम महँगे हो जाएँगे, दवाई नहीं मिलेगी, यही फल मिलेगा,
तो जो फल दिखने हैं वो डर ये है कि इस तरीके के फल दिखने।
कुफल निकलेगा। तो आपको लगता है कि जो हम हेल्थ एक सेक्टर है, दूसरे सेक्टर्स भी है, हेल्थ खास तौर से, क्योंकि एक हिसाब से बड़ा साफ वैज्ञानिक प्रयोग उस पर दिखता है, तो ये हमारी जो इर्रेशनल बिलीफ्स हैं, जो इर्रेशनल बातें हो रही है ऊपर से, ऐसा नहीं कि कुछ छुटपुट लोग कर रहे हैं, और उसके साथ साथ जो बाजारीकरण हो रहा है, जिस तरह से यूनिवर्सिटीज़, रिसर्च इंस्टीट्यूशंस पे अटैक्स हैं, ये सब आपको नज़रिए में लगता है कि ये कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है,
बिल्कुल जुड़ा हुआ है, इस तरीके से जुड़ा हुआ है कि वैज्ञानिक समझदारी, मैंने जैसे कहा, एक जनवादी सक्षमीकरण देती है। लेकिन आप विज्ञान के बारे में सिर्फ यूँ सोचो कि हमें सक्षम सक्षमीकरण चाहिए नहीं, हमें एक तरह की अंधश्रद्धा के आधार पर जनाधार बनाना है। दूसरी ओर फिर विज्ञान का काम क्या है? तो विज्ञान का काम यह है कि कुछ चंद मुनाफेखोरों के लिए तकनीकियाँ बनाओ।
तो यही इनका जुड़ा हुआ।
दोनों एक दूसरे से मिल मिले जुले हैं और विज्ञान की जो समझ है वो इस तरीके से उनकी और जनवादी दृष्टिकोणों की बिल्कुल अलग है।
धन्यवाद सत्यजीत हमारे साथ बातचीत करने के लिए। अग, आगे भी आपसे इन सब विषयों पर चर्चा करते रहेंगे।
धन्यवाद।
देखते रहिएगा न्यूज़ क्लिक। आज के लिए इतना ही।